Hello friends, welcome back in our YouTube channel Love To Learn. तो दोस्तों आप सभी जानते हैं जैसे कि ICAR ने टेक्नीशियन के लिए वैकेंसी वगैरह निकाली है, टोटल 641 वैकेंसी है। तो हम लोग इसी से रिलेटेड प्रीवियस ईयर के Question Paper को सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए आज हम लोग वीडियो को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा कि मेरा खुद का एक पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है, मेरे दोस्तों से बात किया, इनफैक्ट मेरे जो रूममेट हैं उनसे भी मैंने बात किया, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं क्या सोचते हैं कि हाँ तैयारी कर रहे हैं, कब वैकेंसी आएगा। कई बार ऐसे भी बच्चे होते हैं जो तैयारी नहीं करते हैं, सोचते हैं कि जब वैकेंसी आएगा तब तैयारी कर लेंगे, लेकिन जब वो सिलेबस देखते हैं तो ये सोचते हैं कि इतना सारा सिलेबस है, कितना वास्ट सिलेबस है, कैसे तैयारी करें। तो दोस्तों मैं ये बोलना चाहूँगा कि यदि आप सोचेंगे कि हमको कल भोज करना है, भोज का लेके चलिए एक एग्जाम्पल, और आज हम वहाँ पे चावल का खेती करेंगे तो ये इम्पॉसिबल है। क्योंकि यदि आप भोज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको मेहनत कब करना पड़ेगा, यानी कि चावल का खेती कब करना पड़ेगा, कुछ महीने पहले। तो इसी प्रकार से आपको यदि आप भोज करना चाहते हैं, मतलब किसी भी एग्जाम को, कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं, तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले कि आप अपना बेस को मजबूत कीजिए और एक ही दिन में रोटी सारा खाने का ट्राई मत कीजिए, स्टार्टिंग से शुरुआत करते रहिए। खैर ये तो दूसरा बात हुआ। तो आज की इस वीडियो में हम लोग आ, कुछ प्रीवियस ईयर के Question Paper को सॉल्व करेंगे, मीन्स प्रीवियस ईयर का एक ही Question Paper सॉल्व करेंगे जिसमें टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे। लेकिन मैं इस सेक्शन को चार चार सेक्शन में डिवाइड करूंगा और जिसमें हम लोग 25 25 के क्वेश्चंस को लेके चलेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। First question is India is the dash largest country, यानी कि हमारा जो देश है कौन से स्थान पे आता है आपको एरिया के मामले में। ऑप्शंस हैं सेवेंथ, सिक्स्थ, फिफ्थ। तो जो राइट आंसर है वो है सेवेंथ। सेकंड क्वेश्चन है a dash is a piece of land which has water on three side. कौन सा ऐसा लैंड है पृथ्वी पे जो कि आपको थ्री साइड से वाटर से है घिरा हुआ है? पेनिसुला, आइलैंड, डेल्टा। तो इसका दोस्तों जो राइट आंसर है वो है पेनिसुला। थर्ड क्वेश्चन है Lala Lajpat Rai was also known as Sher Bengal, Sher Maharashtra, Sher Kashmir, Sher Punjab. तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है शेर पंजाब। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Lala Lajpat Rai was born on 28 January 1865 in Dhudki, now Moga district in Punjab. He was popularly known as Punjab Kesari, meaning the Lion of Punjab, also known as Sher Punjab in Punjabi for his contribution to the freedom movement. दोस्तों पंजाब केसरी नाम से एक अखबार भी आता है जो कि इन्हीं के नाम पे रखा गया है। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है Who called Subhash Chandra Bose as Desh Nayak, यानी कि जो सुभाष चंद्र बोस जी हैं उनको फर्स्ट टाइम किसने देश नायक बोला था? तो ऑप्शन हैं आपके लाला लाजपत राय, रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक। तो दोस्तों जो इसका सही आंसर है वो है Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore called Subhash Chandra Bose as Desh Nayak. जो रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्होंने सुभाष चंद्र बोस जी को देश नायक यानी कि देश का हीरो माना था। दोस्तों ये जो मैं स्टडी मटेरियल यूज कर रहा हूँ वो एग्रीकल्चर एंड जीके एक यूट्यूब चैनल है, तो उन्हीं का एक पीडीएफ है, तो वहीं से मैंने ये पीडीएफ लिया है। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, विवेकानंद एस्टेब्लिश्ड रामकृष्ण मिशन, यानी कि जो विवेकानंद जी हैं उन्होंने रामकृष्ण कृष्ण मिशन को कब स्थापित किया? इन 1892, इन 1897, इन 1937, इन 1939। तो दोस्तों सही आंसर है in 1897। Ramakrishna Mission was established by 1897 by his ordained disciple Swami Vivekananda with the twin objective of working for one's own liberation as well as working for the welfare of the world at large. Bal Gangadhar Tilak introduced the slogan Swaraj is my birth right in options 1896, 1904, 1906, 1910. तो राइट आंसर है दोस्तों 1906। Bal Gangadhar Tilak introduced the slogan Swaraj is my birthright in 1906. He adopted a new slogan coined by his associate Kaka Baptista, Swaraj is my birthright and I shall have it, यानी कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, इन्होंने बोला था ये। Following the partition of the Bengal, which was a strategy set out of Lord Curzon to weak the nationalist movement, Tilak encouraged the Swadeshi movement and boycott movement. Seventh question है, which among the following is the oldest dynasty? कौन सा ऐसा डायनेस्टी है जो कि सबसे ओल्डेस्ट है? ऑप्शंस हैं मौर्य, गुप्त, कुषाण, कानवर। तो जो इसका सही आंसर है दोस्तों वो है Maurya. The Maurya Empire was a geographically extensive Iron Age historical power based in Magadh and founded by Chandragupta Maurya, which dominated ancient India between 321 and 187 BCE. Eighth question है, the first Bhakti movement was organized by Nanak, Meera, Ramdas, Ramanujacharya. The right answer is Ramanujacharya. The Bhakti movement was started in South India in 7th century. The earliest seeds of the Bhakti movement in India was organized by Ramanujacharya.
Ninth question is, in which year Shivaji was crowned as Chhatrapati? Options 1608, 1674, 1646, 1710. The right answer is 1674. An Indian warrior king and a member of the Bhosle Maratha clan, Shivaji was formally crowned as the Chhatrapati of his realm at Raigad in 1674, जिसे हम लोग, जिन्हें हम लोग आज छत्रपति शिवाजी महाराज के नाम से जानते हैं। Which was the second capital of Akbar? Delhi, Agra, Fatehpur Sikri, Patna. The right option is Fatehpur Sikri. After Akbar victory over Rajputanas of the Chittor and Ranthambore, he shifted his capital from Agra to a new city which named Fatehpur Sikri. 11th question is, which of the following is the world's largest peninsula? India, South Africa, Arabia and both A and B. दोस्तों इसका आप, अ, वैसे मैं आंसर भी नहीं दिखा रहा हूँ, लेकिन दिखाऊंगा दोबारा आगे बढ़ते हुए, लेकिन इसका आप लोग राइट आंसर बताना मुझे खुद भी। इसका सही आंसर है वैसे Arabia. Arabia is the world largest peninsula. It has a five major. It stretches over 1250006 square miles. It connects the mainland Asian continent and is surrounded on all sides by the Peninsula Gulf, the Arabian Sea and the Red Sea. Which of the following part of India received the first monsoon in summer? Western Ghat, Himalaya, Meghalaya Plate, Eastern Ghat. The right answer is Western Ghat. Which of the following state has the largest, longest coastline? Option is Goa, Gujarat, Andhra Pradesh, Kerala. The right answer is Gujarat. Which of the following sector has the largest, means greater proportion of the total water used in the irrigation in India? The right answer is irrigation. Select the correct non-renewable source of energy. Non-renewable जिसे हम लोग दोबारा क्रिएट नहीं कर सकते हैं। Option is hydel, thermal, solar, wind power. The right answer is thermal. और which river Hirakud Dam is situated? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बोलूंगा दोबारा से ये बात। This is the most important question. आप कोई भी एग्जाम देंगे इसमें ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। मैंने भी ये एग्जाम दिया था, बहुत सारी, मैंने एयरफोर्स का जब एग्जाम दिया था तो उस टाइम, अ, मुझसे ये क्वेश्चन पूछा गया था उसमें। तो ये मैं आपको बोल देता हूँ कि this is the most important question, ये आप लोग को पता होना चाहिए कि जो हीराकुंड, अ, माफ कीजिएगा, हाँ, कि यानी कि जो हीराकुंड डैम है वो कौन से रिवर के ऊपर सिचुएटेड है? तो जी इसका राइट आंसर है वो है Mahanadi. Next question is which of the following taxes are imposed and collected by the state government? The option is state duty, sales tax, rent revenue, land revenue and all of the above. The option is all of the above. Sorry. Taxes imposed by the state government are sales tax and VAT, professional tax, luxury tax, entertainment tax, motor vehicle tax, tax on vehicle entering state, tax on agriculture income, tax on land and building, on tax on mineral rights. Next question is which among the following is not a standing committee? Public Account Committee, Ethic Committee, Railway Convention Committee and Business Advisory Committee. The right answer is Railway Convention Committee. 19th question is which one of the following is not a function of the liver? यानी कि जो लीवर है उसका कुछ फंक्शन होता है, तो ऑप्शन है नीचे कि कौन सा ऐसा फंक्शन है जो कि लीवर का नहीं है। Regulation of blood sugar, reproduction, enzyme activation and detoxification. The right answer is reproduction. Biochemical compound are used as skin treatment, food preservative, cooking oils, all of the above. The right answer is all of the above. Which acid is le-, uh, present in lemon? Lemon means जो नींबू आप लोग यूज करते हैं, शिकंजी बना के, uh, पीते हैं, तो उसमें कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? ऑप्शन है maleic acid, citric acid, lactic acid और टेर, टेरटेरिक एसिड। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है citric acid. Which of the following is not a type of element? Option है metals, non metals, metalloids, gases. The option is gases. Which mission of NASA brought first human to moon? Options हैं Apollo program, Gemini program, Mercury program, none of the above. The right answer is Apollo program. Next question is what is boron? Boron क्या है? यदि आपने प्लस वन प्लस टू में साइंस आपका बैकग्राउंड होगा तो आप लोगों ने, अ, non metal, metal, metalloids means एक, अ, जनरली बताऊं तो पीरियोडिक टेबल आपने पढ़ा होगा, तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल, अ, नॉर्मली दे सकते हैं। वैसे कितने इतने मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बहुत आसान क्वेश्चन है, आप लोग इजीली कर लोगे, मुझे कॉन्फिडेंट आप, कॉन्फिडेंस है आप लोगों के ऊपर, इजीली आप कर सकते हैं। इस बार आप लोग का टेक्नीशियन का पेपर पक्का क्लियर होगा, मैं गारंटीड कह रहा हूँ, यदि आपने अच्छे ढंग से मेहनत किया, काम से जी नहीं चुराया तो। तो दोस्तों सही आंसर है metalloid.
A mixture of salt and sugar is known also known as homogeneous mixture, heterogeneous mixture, mixture of components, none of the above. तो दोस्तों इसका जो आ, सही आंसर है वो है हेट्रोजीनियस मिक्सचर। दोस्तों ऐसा इसलिए आ, मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ होमोजीनियस मिक्सचर और हेट्रोजीनियस मिक्सचर क्या होता है। जो होमोजीनियस मिक्सचर होता है उसमें क्या होता है कि सेम सेम टाइप के मिक्सचर्स होते हैं हमारे पास। सेम टाइप के मिक्सचर कहने का मतलब ये हुआ कि वेट सेम टाइप के मिक्सचर मतलब यानी कि वाटर हो गया हमारा और वाटर के साथ वाटर को ऐड किया तो ये यहाँ पे क्या हो गया, होमोजेनिटी आ गया, यानी कि सेम टाइप का होना। और आगे हम लोग बात करते हैं कि जो हेट्रोजीनियस होता है उसमें क्या होता है कि डिफरेंट टाइप के, मीन्स मैंने वाटर के साथ शुगर को मिक्स कर दिया, वाटर के साथ मैंने सॉल्ट को मिक्स कर दिया, तो वो हमारा हो गया हेट्रोजीनियस मिक्सचर। तो दोस्तों टोटल क्वेश्चन तो वैसे ही हंड्रेड है, तो हम लोगों ने पहले स्टार्टिंग में आपको बताया था कि मैं इसको चार सेक्शन में डिवाइड करूंगा, तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं हम लोग। टोटल 25 क्वेश्चन हुए हैं और आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और यदि कुछ डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, मैं आपको मीन्स मुझे अच्छा फील हुआ कि यदि मैं आपको उस चीज़ का आंसर दे पाता हूँ। और यदि आप मुझे कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो मैंने अपना डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है telegram group का, उसको आप ज्वाइन कीजिए, वहीं से आपको इस लेक्चर का पीडीएफ भी पीडीएफ भी मिल जाएगा, या फिर आप मुझे ईमेल कर सकते हैं education era at one two three at the rate Gmail dot com पे। तो दोस्तों आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो, और यदि अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को सजेस्ट कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.